देश की राजनीति में इन दिनों सनातन परंपरा, अयोध्या और राम पर हमले कर कई पार्टियां अपना वोट बैंक बनाने में जुटी हैं। कोई राम को मांसाहारी कह पॉपुलर होना चाहता है तो कोई सनातन को डेंगू और मलेरिया कहकर लोकप्रियता बटोरना चाहता है। बिहार के एक राजद नेता तो दुर्गा, सरस्वती और राम जैसे हिंदू देवी देवताओं पर गलत बयानी कर चुनावी बैतरनी पार करने की जुगाड़ में लगे हैं। सनातन धर्म, राम और हिंदू देवी देवताओं पर लांछन लगाने का यह चलन खास तौर पर राजद या उसके सहयोगी दलों के नेताओं में तेजी से फैला है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि राम और अयोध्या तो चुनाव जीतने का प्रोजेक्ट है, तो राजद नेता शिवानंद तिवारी भी राम और अयोध्या पर सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राम का नाम ही सत्य है, यह बोल न जाने कब से हम लोग बोल रहे हैं। आजकल राम और अयोध्या पर इतना हल्ला क्यों है? अब इन नेताओं को लगता है कि सनातन धर्म राम और अयोध्या पर बयानबाजी कर चुनाव जीत जाएंगे, तो दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी हैं जो सनातनी होने पर गर्व महसूस करते हैं और अपना पूरा जीवन हिंदुत्व का अलख जगाने में लगा देते हैं। ऐसा ही एक नाम है भागलपुर के कामेश्वर यादव का। हालांकि कामेश्वर यादव अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन राम और हिंदुत्व से उनके गहरे लगाव ने उनको ऐसा लोकप्रिय बनाया कि आज गुरुवार को पंचानवे साल की उम्र में जब वह दुनिया से विदा होने लगे तो उनकी अंतिम यात्रा में ऐसा जनसैलाब उमड़ा कि हर कोई देखता रह गया। कमेसर पहलवान नाम से ख्याति प्राप्त गवई शैली में माथे पर मुरेठा बांध हिंदुत्व की अलख जगाने वाले चर्चित कामेश्वर यादव बुधवार की शाम चीर निद्रा में सो गए। उनका निधन भागलपुर के परबत्ती स्थित घर पर हो गया। उनके निधन की जानकारी पर लोगों की भारी भीड़ परबत्ती स्थित आवास पर जमा हो गई। देश के भीषण दंगों में से एक उन्नीस सौ नवासी के भागलपुर दंगे में उन्हें पहले मुख्य आरोपी बनाया गया था। तब कचहरी परिसर में कामेश्वर यादव के समर्थकों ने जबरदस्त हंगामा किया था। बता दें कि 24 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से 6 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक चला भागलपुर दंगा देश के इतिहास का बदनुमा दाग था, जिसे याद कर आज भी लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दंगा समाप्ति के कुछ दिनों बाद तक तो माहौल बिल्कुल शांत रहा, पर उसके बाद 22 और 23 फरवरी 1990 को फिर दो घटनाएं घट गईं। तब सरकारी आंकड़े में पहले 1070, फिर बाद में ग्यारह सौ इकसठ लोगों के मारे जाने की बात कही गई, जबकि जस्टिस शमसुल हसन और आर एन प्रसाद कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार अठारह सौ बावन लोग मारे गए थे। 524 लोग इस दंगे में घायल हुए थे।
ग्यारह हजार पाँच सौ मकान क्षतिग्रस्त हुए तो 500 पावरलूम, 1700 हैंडलूम क्षतिग्रस्त हो गए। सरकारी आंकड़े के अनुसार अड़सठ मस्जिद, 30 मजार भी क्षतिग्रस्त हुए थे। दंगे में कुल अड़तालीस हजार लोग प्रभावित हुए। कई पीड़ितों की जमीन जबरन लिखा दी गई। यहाँ यह जानना बेहद जरूरी है कि उस समय लालू प्रसाद यादव पुख्ता वोट बैंक बनाने के लिए मुस्लिमों को भाजपा का भय दिखा रहे थे, तो दूसरी तरफ कामेश्वर यादव को बचाने की जी तोड़ कोशिश कर रहे थे ताकि उनका यादव वोट बैंक इंटैक्ट रहे। इसी सिलसिले में लालू यादव ने लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार कर मुस्लिमों का भरोसा जीता, तो दूसरी तरफ कामेश्वर यादव की सजा माफ कराकर यादवों के बीच अपनी धाक जमाई। उस समय कामेश्वर यादव को एक बार सोनपुर मेले में लालू प्रसाद यादव ने सम्मानित भी किया था। दरअसल भाजपा के जिस वोट बैंक की राजनीति का राजद विरोध करती है, राजद पहले से ही वोटों की राजनीति के तहत मुस्लिमों को बीजेपी के नाम से डराती थी, तो हिंदुओं के लोकप्रिय नेता कामेश्वर यादव को बचा रही थी। उस जमाने में यह वोट की राजनीति का हिस्सा थी या सचमुच सरकार पीड़ितों को न्याय दिलाना चाहती थी कि nitishkumar के सीएम बनते ही उनकी सरकार ने भागलपुर दंगे के कुछ वैसे कांडों को रीओपन कर दिया जिससे यह आरोप सामने आते रहे कि पुलिस ने तब सही जांच नहीं की थी। उन कांडों में कामेश्वर यादव से जुड़े केस भी शामिल थे। केस रीओपन हुआ, केस में उम्र कैद की सजा मिली, लेकिन ऊपर की अदालत से उन्हें पर्याप्त साक्ष्य नहीं रहने पर 2017 में रिहा कर दिया गया। कामेश्वर यादव लगभग 10 वर्ष तक जेल की सलाखों के पीछे रहे। भागलपुर दंगे के मुख्य आरोपी के रूप में कामेश्वर यादव को पटना उच्च न्यायालय ने निर्दोष मानते हुए 29 जून 2017 को सजा मुक्त कर दिया। हालांकि सजा मुक्ति को लेकर दो न्यायाधीशों में मतांतर को लेकर फैसले में देरी हुई थी। गौरतलब है कि 3 सितंबर 2015 को न्यायाधीश धरणीधर झा ने उन्हें अपराध मुक्त कर दिया था, लेकिन न्यायाधीश ए अमानुल्लाह ने न्यायाधीश झा के फैसले से इत्तेफाक नहीं रखते हुए कामेश्वर यादव के उम्र कैद की सजा को सही ठहराया था। तब मुख्य न्यायाधीश ने तीसरे न्यायालय अश्वनी सिंह के पास विचारण के लिए इस केस को भेज दिया था। अश्वनी कुमार सिंह ने कामेश्वर यादव को 2017 में निर्दोष करार देते हुए सजा मुक्त कर दिया था।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।